हमारे गाउं अंधेरे में डुबे थे वहाँ बिजली भी नहीं पहुची थे और लाखों करोड की लूट से सरकारी खजाना खाली ही रहता था आप लोगों ने भी सोचा होगा लिया जब हालत इतनी खराब थे इतने दसकों तक बुराईया थी तो इसका मन पर भी अशन होता है और आप सब देश वात्यों ने मान लिया था कुछ बदल नहीं सकता अब देश का कुछ हो ही नहीं सकता हर कोई निराशा में डूबा हुआ था इसी हतासा निराशा में 2014 में आपने गरीब के इस बेटे को अपनी सेवा का मोका दिया हतासा निराशा ये मोदी के पास भी नहीं फटक सकती और मैंने तै किया कि हालात बदलने ही होंगे और मेरे लिए तो मेरा भारत मेरा परिवार है हमें इमानदारी से काम किया कोरोना जैसा इतना बड़ा संकट आया दुनिया सोचने लगी थी कि भारत तो बरबाद हो जाएगा दुनिया को भी बरबाद कर देगा लेकिन इसी संकट में हम भारतियों ने अपने देश को दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी आर्थ वबस्ता बना दिया आर्थ